Umar Riaz अभी लाइव आए थे और उन्होंने अपने फ़ैन से डायरेक्ट आकर बात करी है। एक क्वेश्चन जो हम सबके दिमाग में आ रही है कि उन्होंने इस क्वेश्चन का जवाब दिया या नहीं दिया, कि वो दोबारा आने वाले हैं या नहीं हैं। तो मैं यहाँ पे अपने दर्शकों, जो भी ये वीडियो देख रहे हैं उमर रियाज के फैंस, उनसे मैं बात करना चाहूँगी और ये बताना चाहूँगी कि उमर रियाज को कोई भी फ़ोन कॉल नहीं आया है। उन्होंने क्लियरली बताया है कि उन्हें अभी तक कोई भी ऐसा कॉल नहीं आया है री एंट्री का। वो अपने भाई के साथ घर पे है और जो ये न्यूज़ थी कि वो क्वारंटीन है, सीक्रेट रूम में है, ऐसा कुछ भी नहीं है। वो उनके अपने जो घर पे है, अपने भाइयों के साथ है और वो बहुत जल्द ही कश्मीर अपने भाइयों के पास जाने वाले हैं। और उन्होंने बताया कि उनको सबसे पहले अपने माँ बाप से जाकर मिलना है और उनसे बातें करनी है। तो फ़िलहाल कोई भी री एंट्री पे जो मैं यहाँ पे ब्रेक लगाना चाहूँगी। तो उमर रियाज का मुझे ऐसा लगता है कि बिग बॉस में आप उन्हें नहीं देख पाओगे, फिनाले में देख ही पाओगे या नहीं देख पाओगे इसकी कोई क्लैरिटी नहीं है। बट फ़िलहाल तो मुझे नहीं लगता है कि Umar Riaz Bigg Boss house में जाएंगे, क्योंकि वो अब भी अपने घर पे हैं। अगर वो दोबारा उनको कॉल आता है तो उनका कोरोना टेस्ट होगा, क्वारंटीन होंगे और फ़िलहाल तीन वीक का ही है बिग बॉस, तो मुझे नहीं लगता कि आप उन्हें देखने वाले। मैं क्लियर और स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको बोल रही हूँ।